नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दो दिग्गज कंपनी के बारे में। तो इस दोनों कंपनी में कुछ दिनों में जो इसका परफॉर्मेंस हो रहा है वो ज़बरदस्त यहाँ पे डिलीवरी उठाया जा रहा है। देखिए डिलीवरी का मतलब क्या है, तो आप मान के चलिए आ, कोई भी कंपनी है, उस कंपनी में ज़्यादातर निवेश हो रहा है, मतलब ज़्यादातर लोग आ, होल्डिंग कर रहे हैं, ज़्यादातर लोग उस कंपनी का शेयर खरीदारी कर रहे हैं। तो देखिए कोई भी कंपनी में शेयर ज़्यादा खरीदारी हो रहा है मतलब कंपनी में तो कुछ ना कुछ तो बात चल रहा है, तो इसीलिए कंपनी में ज़बरदस्त निवेश किया जा रहा है। तो इसी के बारे में आज बात करूंगा। तो आज आपके सामने मैं दो कंपनी के बारे में यहाँ पे बात करूंगा। दोनों ही ज़बरदस्त कंपनी है, मगर दोनों कंपनी पहले ही बता दूं दोनों ही मिड कैप टाइप कंपनी है। तो मिड कैप टाइप कंपनी मतलब mid cap small cap type company आपको देखने को मिलेगा। तो छोटा कंपनी है मगर इसका परफॉर्मेंस आपको धमाका मतलब धमाकेदार देखने को मिलेगा। तो इस दोनों कंपनी के बारे में बात करूंगा। तो आप इस दोनों कंपनी में निवेश करके रखे हैं तो जरूर देखिए, और नहीं नहीं भी करके रखे हैं तो भी देखिए, क्योंकि आपको बहुत सारे डेटा देख आपको यहाँ पे दिखाऊंगा जो आपको फ्यूचर में कोई भी स्टॉक पिक करने से पहले इस डेटा को आप फॉलो करेंगे तो आपको एक अच्छा सा अंदाजा लग जाएगा कंपनी के बारे में। तो चलो देखते हैं आज के दोनों स्टॉक के बारे में। तो वीडियो शुरू करने से पहले यही कहूँगा, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल भी कर दीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information and updates चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो सबसे पहले जो कंपनी के बारे में यहाँ पे बात करूंगा वो है Maharashtra स्कूटर लिमिटेड। एक्चुअली देखा जाए ऑटोमोबाइल कंपनी है और एक छोटा मोटा कंपनी है, मात्र चार हजार आठ सौ अस्सी करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। एक देखा जाए एक small cap and mid cap type company है, छोटा कंपनी है। इसका जिस तरीके से मार्केट कैपिटलाइजेशन है उस तरीके से इसका कंपनी का प्राइस रेंज, मतलब कितना वोलाटिलिटी है आपको खुद देख सकते हैं। कंपनी में इंटरडे जो एक दिन के लिए हुआ वो भी कितना वोलाटिलिटी, और साथ ही साथ पाँच दिन का चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ, एक मंथ का ओपन कर दूँ, एक मंथ एक साल का ओपन कर दूँ, देखिए आप कितना वोलाटिलिटी यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो आप इस तरीके से वोलाटिलिटी लेकर काम करना चाहते हैं तो इस कंपनी के ऊपर जा सकते हैं, मगर जाने से पहले मतलब इस कंपनी में शेयर खरीदारी करने से पहले कुछ डेटा आपको मैं दिखाऊंगा, उससे उसको जरूर आपको अंदाजा होना चाहिए। देखिए कोरोना के सिचुएशन में इस कंपनी में बहुत ज़बरदस्त एक गिरावट आपको देखने को मिला था, उसके बाद कंपनी ने उसी तरीके से एक रिकवरी किया और एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस अभी देखने को मिला। तो कंपनी जब स्टार्ट हुआ था तब से देखा जाए कंपनी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर रहा है। इसका नज़रिया अभी आपको दिखाऊंगा। तो उससे पहले पिछले दिनों में इस कंपनी में कितना डिलीवरी उठाया गया है वो भी आपको दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का डिलीवरी रिपोर्ट यहाँ पे एनएसई साइड में, तो करीबन करीबन 95% का डिलीवरी, कितना ज़बरदस्त यहाँ पे डिलीवरी उठाया जा रहा है आप देख लीजिए। 95% का डिलीवरी मतलब बहुत ज़बरदस्त बाइंग यहाँ पे चल रहा है। देखिए कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उस मुझे इस कंपनी उतना खास नहीं लग रहा है क्योंकि इस कंपनी जिस तरीके से रॉकेट की तरह भाग रहा है, कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो मात्र 4,800 करोड़ का रुपी मतलब 800 करोड़ का है और कंपनी का जो करंट प्राइस है वो चार हज़ार मान के चलिए दो सौ पचहत्तर का यहाँ पे प्राइस रेंज अभी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे कंपनी का सबसे जो नेगेटिव बात मुझे कौन सा लगा वो देखिए, कंपनी dividend तो अच्छा खासा दिया है मगर कंपनी का return of capital employed and return of equity दोनों ही मुझे एकदम ना के बराबर देखने को मिला, मतलब टोटली ना के बराबर यहाँ पे देखने को मिला, नो मतलब टोटली मैं नेगेटिव यहाँ पे मान के चलूँगा इस कंपनी के बारे में। तो और भी कुछ डेटा आपको दिखा दूँगा। कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है बताया जा रहा है, आ, साथ ही साथ कुछ बुक वैल्यू के नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे कंपनी का जो इन्वेस्टमेंट है वो अच्छा खासा यहाँ पे कंपनी को रिटर्न भी मिल रहा है और साथ ही साथ कंपनी अच्छा खासा dividend भी पे आउट दे चुके हैं। कंपनी का कुछ नेगेटिव बात है जो है कंपनी थ्री परसेंट मतलब तीन साल के लिए रिटर्न ऑफ equity थोड़ा सा कम कर चुके हैं और साथ ही साथ कंपनी का इनकम ग्रोथ भी कम हुआ है। साथ ही साथ कंपनी का जो डेटर्स है उसका भी यहाँ पे इंक्रीज भी देखने को मिल रहा है। तो कंपनी जिस फील्ड में काम करते हैं एक्चुअली कंपनी देखा जाए, देखिए कंपनी का साल भर की बात करूँ तो कंपनी जिस तरीके से प्रॉफिट किया है, देखिए यहाँ पे प्रॉफिट आपको नेगेटिव नहीं लगेगा, मगर यहाँ पे देखिए प्रॉफिट 8 करोड़, 22 करोड़, उसके बाद 6 करोड़ का लॉस 2012 में, और उसके बाद 13 में फिर से 49 करोड़, 48, 55, 100, 13, 61, 73, 180, उसके बाद 2021 में 9 करोड़ का प्रॉफिट किया। देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस मुझे बहुत वोलेटिलिटी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इस तरीके से कंपनी में मैं आपको हमेशा कहूँगा दूरी रहिए, जितना मतलब डिलीवरी उठाई जाए कुछ भी हो जाए तो इस टाइप कंपनी से दूरी रहिए, क्योंकि देखिए कंपनी का रिटर्न equity अभी भी मुझे डाउन टेन में देखने को मिला, बहुत ज़्यादा डाउन टेन। कंपनी का सेल्स ग्रोथ ठीक ठाक है, सिर्फ तीन सालों में कम हुआ था। प्रॉफिट ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त नेगेटिव में है। साथ ही साथ कंपनी आपको रिटर्न किस तरीके से दिया वो देख लीजिए, दस साल में तीस परसेंट, पाँच साल में बाईस परसेंट और तीन साल में चौदह परसेंट और एक साल में सत्रह परसेंट। तो देखा जाए कंपनी का रिटर्न खराब नहीं है, मगर कंपनी का जो पैरामीटर है, कंपनी का जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है, उसके हिसाब से कंपनी में मुझे उतना ज़्यादा पोटेंशियल नहीं देखने को मिल रहा है। कंपनी का प्रोमोटर देखिए फिफ्टी वन परसेंट और यहाँ पे उसके बाद देखिए एफ I ने फोर परसेंट, डी I ने थ्री परसेंट और पब्लिक ने फोर्टी वन परसेंट। देखिए यहाँ पे ज़्यादातर माल किसने खरीदारी किया है, पब्लिक ने। प्रोमोटर को छोड़ ही दीजिए, प्रोमोटर तो ट्रेड नहीं करते हैं, प्रोमोटर खुद शेयर खरीद के रख, मतलब खुद के उसके पास ओनरशिप का शेयर है। तो एफ I S और डी I S का देख के आपको कुछ सीखना चाहिए। देखिए एफ I S और डी I S कितना चार परसेंट तीन परसेंट करके होल्डिंग करके रखा है, मतलब कंपनी के ना के बराबर हिस्सेदारी उन्होंने उठा के रखा है। तो इस टाइप कंपनी से दूरी रहे तो अच्छा है। तो जितना ज़्यादा यहाँ पे वॉल्यूम हो कुछ भी हो, फिर भी मैं कहूँगा इस टाइप कंपनी में आप दूरी रहेंगे तो अच्छा है। तो ये था फर्स्ट कंपनी। सेकंड कंपनी के बारे में बात करूँ तो सेकंड जो कंपनी है वो है यहाँ पे देखिए Garware Technical फैब्रिक। तो गरवार जो टेक्निकल फैब्रिक है तो वो करीबन करीबन three three thousand two hundred thirty के प्राइस रेंज में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है पिछले दिनों में देखिए, ये भी एक छोटा मोटा कंपनी है तो इसलिए बहुत वोलेटिलिटी यहाँ पे देखने को मिलता है। करीबन 6600 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, बहुत छोटा 6600 का करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, तो छोटा मोटा एक कंपनी माना जाता है। तो कंपनी का मैं एक साल के चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो आपको 48% का रिटर्न कंपनी दे चुके हैं। पाँच साल में करीबन करीबन 400 पॉइंट का यहाँ पर रिटर्न और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो 4000% का रिटर्न। कंपनी का जो चार्ट पैटर्न है मुझे ज़बरदस्त खास चार्ट पैटर्न यहाँ पे देखने को मिला है, मगर कंपनी का परफॉर्मेंस कैसा है वो आप एक बार देख लीजिए। तो पिछले दिनों में इस कंपनी में भी आप देख सकते हैं डिलीवरी रिपोर्ट के ऊपर चले जाते हैं, सॉरी डिलीवरी के ऊपर जा, जा चुका हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं करीबन 95% का डिलीवरी यहाँ पे उठाई गया है। तो कितना ज़बरदस्त यहाँ पे माल बाइंग किया जा रहा है इस कंपनी के ऊपर। तो इस कंपनी का परफॉर्मेंस के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी करीबन 6666 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, जिसमें करंट प्राइस है 3200, जिसका हाई था 4000, लो था 2000। तो कंपनी का पी रेशियो मुझे थोड़ा सा हाई लगा, मगर जो चीज़ मुझे इस कंपनी के बारे में लगा वो है return of capital employ 24%, return of equity 20%, दोनों ही यहाँ पे मुझे पॉजिटिव लगा। जो पिछले जो कंपनी के बारे के बारे में आपको दिखा था Maharashtra स्कूटर, वो बहुत टोटली नेगेटिव 10 में है। मतलब नेगेटिव 10 में मतलब कंपनी का पैरामीटर, कंपनी का फाइनेंशियल रिपोर्ट मुझे नेगेटिव लगा। तो इस कंपनी का कुछ चीज़ मुझे पॉजिटिव लगा, जो ये सार दोनों चीज़ यहाँ पे पॉजिटिव है। साथ ही साथ कंपनी dividend भी थोड़ा छोटा मोटा दे चुके हैं, point zero eight, point zero eight percent का dividend कंपनी ने दे चुके हैं। तो कंपनी जिस फील्ड में काम करते हैं उसके हिसाब से कंपनी का जो रैंकिंग है, कंपनी ऑब्वियसली टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में है। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रीज में नंबर वन पोजीशन में अभी जो कंपनी है वो है ट्राइडेंट, ट्राइडेंट लिमिटेड, जो लार्ज कैप कंपनी बन चुकी है। और बाकी जितने सारे कंपनीज है वो टोटली अभी तक लार्ज कैप कंपनी नहीं बना, mid cap small cap type company है। तो उसी से एक गरवार टेक टेक्नोलॉजी वो भी एक कंपनी है जिसका प्राइस रेंज आप देख सकते हैं करीबन करीबन six thousand, sorry market capitalisation करीबन सिक्स थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ है। तो इसका प्राइस रेंज देखिए यहाँ पे ट्वेंटी टू थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, उसका प्राइस रेंज फोर्टी फोर रुपीज़, और यहाँ पे सिक्स थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन जिसका price range three thousand two hundred thirty three price range बहुत हाई लेवल में मुझे देखने को मिल रहा है। कंपनी के फाइनेंशियल के बारे में बात करूँ तो कंपनी का जो प्रॉफिट है मुझे ज़बरदस्त खास प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला। कंपनी देखिए हर साल में यहाँ पे ग्रोथ कर रहा है, छब्बीस, पच्चीस, सत्ताईस, यहाँ पे देखिए ज़बरदस्त यहाँ पे कंपनी हर साल में एक सौ पाँच, एक सौ छब्बीस, एक सौ एक, यहाँ पे देखिए कितना शानदार प्रॉफिट कंपनी ने किया है, अच्छा खासा एक अपटेन जैसा परफॉर्मेंस देखने को मिला। मगर पिछले जो कंपनी आपको दिखा था Maharashtra Scooters, वो उतना अच्छा खासा परफॉर्म मुझे नहीं देखने को मिला। इस कंपनी को मैं कंसीडर करूंगा लॉन्ग टर्म के निवेशक के लिए। तो यहाँ पे कंपनी का सेल्स ग्रोथ अभी उतना खास नहीं है, प्रॉफिट ग्रोथ भी उतना, प्रॉफिट ग्रोथ ठीक ठाक है, मगर सेल्स ग्रोथ उतना खास नहीं मुझे लग रहा है। कंपनी का रिटर्न ऑफ equity ज़बरदस्त माना जाएंगे क्योंकि 20% के ऊपर है। मैं आपको हमेशा बता के आया हूँ कि 15% के ऊपर है तो एक अच्छा मतलब एक ठीक ठाक लेवल में है कंपनी माना जाता है। तो कंपनी आपको जिस तरीके से रिटर्न दिया वो देखने के लायक है, क्योंकि देखिए 10 साल में 52%, 3 साल में 39%, 3 सालों में, सॉरी 5 सालों में 39%, 3 सालों में भी 39% और एक साल में 49%। करीबन करीबन देखा जाए आपको 45% से भी ज़्यादा सालाना आपको रिटर्न मिल रहा है। तो इतना ज़बरदस्त रिटर्न कोई भी कंपनी दे रहा है तो उस, उसका बाकी पैरामीटर में अगर ठीक-ठाक लेवल में है तो उसको, उस कंपनी के ऊपर आप जा सकते हैं। देखिए फिर भी मैं कहूँगा आप जाने से पहले और भी कुछ डेटा देख लीजिए। यहाँ पे देखिए कर्ज, कंपनी के पास कर्जा भी है, 140 करोड़ का कर्जा था, अभी 154 करोड़ का कर्जा है। कंपनी के पास रिजर्व 227 था, अभी 779 करोड़ का टोटल रिजर्व बन चुके हैं। तो कंपनी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, प्रोमोटर के पास 50% होल्डिंग था, अभी 52% होल्डिंग है। देखिए प्रोमोटर खुद का होल्डिंग बढ़ा रहा है, मतलब कंपनी में धीरे-धीरे कुछ पॉजिटिव मूवमेंट आ, आ रहा है, इसीलिए प्रोमोटर धीरे-धीरे खुद का शेयर भी बढ़ा रहा है। साथ ही साथ देखिए एफ आई जो है वो 4.83 था, अभी 8.61% हो चुके हैं, मतलब प्रोमोटर एफ आई भी यहाँ पे माल थोड़ा-थोड़ा करके बढ़ा रहा है। डी I three point six four था, अभी 3.73% का होल्डिंग यहाँ पे कंपनी के पास है। और साथ ही साथ देखिए पब्लिक के पास 36% था, अभी 35% होल्डिंग है। तो देखिए दोनों कंपनी के बारे में बात करूँ तो दोनों कंपनी से मुझे आप कहेंगे सर इस दोनों में कौन सा बेस्ट है, मैं ऑब्वियसली कहूँगा Garware Technical Fibres जो, टेक्निकल जो फाइबर है, मतलब जो, जो टेक्सटाइल कंपनी है, इस कंपनी के ऊपर स्टडी कर सकते हैं, इस कंपनी के ऊपर आप जा सकते हैं। फिर भी मैं एक बात आपको जरूर यहाँ पे मार्क करना चाहता हूँ, क्योंकि कंपनी ऑब्वियसली एक मिड कैप टाइप कंपनी है, small and mid cap type company है। तो इस टाइप कंपनी में निवेश करने से पहले एक बार सोच लेना, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा वोलाटिलिटी आपको देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं कितना वोलाटिलिटी है। ये छोटा मोटा चार्ट पैटर्न आपको देखने को मिला है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे 5 दिनों में करीबन करीबन 10-12% तक गिरावट हो गया था। तो इस तरीके से गिरावट आप झेलना पसंद करते हैं और आपको झेल के प्रॉफिट कमाना है तो आप इस कंपनी के ऊपर कंसीडर कर सकते हैं। मगर मैं यही कहूँगा महाराष्ट्र जो स्कूटर लिमिटेड है उसके ऊपर मत जाइए, वो कंपनी अभी ठीक ठाक मुझे नहीं लग रहा है। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो दोनों कंपनी के ऊपर स्टडी करिए, उसके बाद निवेश करिए, ब्लाइंडली मत निवेश करिए। मैं आपको बता चुका हूँ इस कंपनी के बारे में, इसका मतलब ये नहीं कल जाके आप निवेश कर देंगे। उसके ऊपर सारे डेटा चेक करिए, उसके बाद आपको लगे इस कंपनी में पोटेंशियल है फ्यूचर में, तो आप उस कंपनी में निवेश कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना। मिलते हैं अगले स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।